आर्थिक मंदी का दंस जहल रा भारत में अभी इस पर डॉक्टर मन महंसी ने एक टिपणी करते हुए कहा कि आज अर्थिवस्था की स्थिति कहरी चिंता जनक है उन्होंने कहा कि 5% अंतिम तिमाही की जीडेपी ब्रिधी दर जोके लंबे समय तक मंदी के बिश्थी भारत में बहुत तेजी से बढ़ने की छमता है लेकिन मोदी सरकार द्वारा चौत दर्फा कुप्रबंधन इस मंदी का परिणाम है आपको बता दे कि हर सेक्टर में नौकरियों की कमी हो गई है बिरोजगारी बढ़ रही है साथ साथ जिस तरह से जीडेपी गिरा है उसे हिसाब से देखा जाये तो बहुत सिच्वेशन खराब हो चुकी है भारत में और इस पर उन्होंने कहा कि इस आर्थिक मंदी का सबसे बड़ा कारण रहा नोटबंदी और जियस्ती भले ही सरकार इसको मानने में यकिन न रखती हो लेकिन ये कड़वी सच्चाई है कि देश एक बार आर्थिक मंदी की और बढ़ चला है देखिये रिपोर्ट The state of the economy today is deeply worrying. The last quarter's GDP growth rate of 5% signals that we are in the midst of a prolonged slowdown. India has the potential to grow at a much faster rate but all-round mismanagement by the Modi government has resulted in this slowdown. It is particularly distressing that the manufacturing sector's growth is tottering at 0.6%. This makes it very clear that our economy has not yet recovered from the man-made blunders of demonetization and a hastily implemented GST.